हलो दोस्तो आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल सू एंडमल महारते स्वागत है आज मैं आप लोगों के सामने एडिडास का टकूमी से नाइन सू का रिव्यू लेकर काया हूँ मैं चाहता तो इस तरह से एडिडास का अभी जो मुझे सू आया इसे मैं इस तरह से बॉक्स से निकालता और बोल देता कि ये बेसू फोर रनिंग है पर मैं मेरे इस चैनल का यही खासियत है कि मैं जब तक जूते को बढ़ियां से टेस्ट नहीं करूँगा तब तक मैं बोलूँगा नहीं कि ये बेसू है कि क्या है मैं इसे 5 दिन पहले इसका unboxing किया था और मुझे बहुत सारे comment आये हैं कि इसका honest review एक दमी मंदारी से बताने के लिए कि यह जूता कैसा है क्या इसे हम लोग खरीच सकते हैं कि नहीं तो मैं इसे पिछले 5 दिन से दोड़ रहा था मैं इसमें 60 plus kilometer दोड़ चुका हूँ और उसके बाद मैं यह review बना रहा हूँ तो मैं आप लोग से बस यह request करना चाहूँगा कि इस वीडियो को सिर्फ इस सू का review समझ के मत देखिए आप कोई भी सू खरीदने के लिए जा रहे हैं तो इस तरह का आपको अगर सू review कोई बताता है तब ही आप देखिएगा आपको example को तोर पे बताए खुद test करे दिखाए तब आप मानिएगा मैं जब यह जूता खरने के लिए सोचा था तो मैंने बहुत सारे वीडियो देखे पर मुझे कहीं पे भी इस तरह से समझाए नहीं गया था पर मुझे एक मोटा मोटी hint मिल गया था कि यह जूता अच्छा होगा मेरे लिए मैं 10 km का practice करता हूँ ट्रेनिंग करता हूँ तो मुझे 10 km के लिए एक जूता चाहिए था इससे पहले मैं Puma का debit Nitro 2 इस्तमाल कर रहा था 6 महिना हो गया था मुझे इससे तो अब मैं जूते को और upgrade करना चाह रहा था अभी मेरा base timing 44.04 है उससे मैं और अच्छा करके मैं 42 minute 41 minute का target लेके चल रहा हूँ तो उसके लिए मैं जूता को upgrade करना चाह रहा था तो मैंने बहुत सारे review देखा तो मुझे आया दिमाग में कि ये जूता ठीक रहेगा तो अब पर मैं आप लोगों को इस ये जूता आप लोगों के लिए ठीक रहे कि नी इसलिए मैं इसे बहुत ही इमंदारी से आपके लिए वीडियो बनाया हूँ बहुत ही मेहनत किया यह जूता को जब आप पहली बार पहनोगे जैसे ही पैर में डालोगे तो आपके चेहरे में मुस्कान आ जाएगा यह जूता इतना हलका है इतना हलका है कि आपको जब रन करोगे तो आपको समझ में ही नहीं आगा कि आपने कोई जूता पहना है इसका अपर जो है ये इतना transparent है देखिए पूरा net type का है आपके एक चीज़ मैं दिखाता हूँ थोड़ा सयम रखिए वीडियो को पूरा देखिए आपको मैं बहुत अच्छा तरह से आपको बताने वाला हूँ आप देखो ये दिख रहा है ये इसका काना मौजा तक दिखने लगता है अंदर से ये इतना transparent है और ये इतना इसमें hole है कि आप जब run करते हो तो इसमें इतना air pass करता है कि आपका पैर को गरम नहीं होने देता है आप जब लंबा दोड़ोगे तो आपका पैर गरम हो जाता है हिट हो जाता है उसे करना आपका performance खराब होने लगता है आपका पैर का जो नीचे का portion होता है उसमें जलन होने लगता है ऐसा कोई तरह का issue में नहीं आया अभी मैं इसका कुछ positive point बता रहा हूं इसका बाद मैं negative point भी बताऊंगा कि इसमें क्या negative चीज है तो इसका एक तो य आप समझ में आता है भाई कि मैं कुछ हलका चीज इस्तमाल कर रहा हूं पैर के नीचे में कुछ हलका चीज है और मैं इसे पहन करके ground पे दोड़ा हूं road पे दोड़ा हूं road पे मेरे area में hilly area है up है down है वहाँ पर में में दोड़ा हूं हर जगाँ पे इसो check किया हूं ताकि आप लोगों को एकदम पता चल सके कि यह क्या यह अलग surface में काम करता है कि नहीं ठीक से आप जब ground में दोड़ोगे तो आपको turn जब आता है तो बहुत पर क्या होता है हम लोग फिसल जाते सकेट कर जाते क्योंकि उसका जो grip होता है वह अच्छा तरह से काम नहीं करता है आप जब marathon वगएरा दोड़ने जाओगे तो आपको कहीं न कहीं turn मिलेगा ही एक से दो turn तो मिलेगा ही मिलेगा तो बहुत सारे लड़के क्या होता है या या तो उनका speed down ही आता है या तो slip कर जाते है पर यह जूता एकदम भी उस तरह का कहीं हमको problem नहीं होने दिया इसका जो continental rubber है यह इतना अच्छा grip देता है कि मैंने कि आपको slip करने ही नहीं देता है और इसमें दूसरा rubber इसमें साइड से देखी तो बहुत ही पतला rubber दिया और वो उतना durable भी नहीं रहता है वो जोले घिस भी जाता है 60 प्लस किलमेटर दोड़ चुका हूं कहीं पर भी कोई तरह problem नहीं है और यह पतला rubber है यह जो send paper होता है उस type का यह rubber है और यह जब हम downhill में uphill और downhill में जब एरिया में जाते है न वहाँ पर यह बहुत अच्छा काम और अभी तो बारिस का मौसम है मैं ground पर दोड़ता था तो देखिए ground पर दोड़ने कारण देखिए इसका form पूरा चमक रहा है white है और यहां देखिए यह yellow हो गया है ground का मिट्टी में दोड़ते यह yellow हो गया अब क्या है देखिए आपके लिए मैं इतना गर्मी में वीडियो बना रहा हूँ वीडियो पसंद है जरूरी से like कीजिएगा मुझे support करने के चैनल को subscribe कीजिएगा तो यह ground में दोड़ने करने यह पूरा yellow हो गया पर यह इसका form है ना यह form इतना इसको ऐसा ट्यून किया गया है कि यह form आपका उसी हिसाब से दबता है जैसा कि इसको दबना चाहिए यह ना तो बहुत ज़दा soft है ना तो बहुत ज़दा hard है पर आप जब दोड़ते हो तो यह बहुत अच्छा response देता है आपका प्यार को कहीं भी problem नहीं होने देता है मैं इस पर दोड़ करके अभी तक अपना 10 km में personal base का time निकाल चुका हूँ हाथ marathon में अपना personal base का time निकाल चुका हूँ अब बात करते हैं कि इसका मैंने इसका आपको एक तो lightweight बता दिया दूसरा इसका breathability अपर तिसरा इसका form चौथा इसका grip और पांच वार देखिए इसका ये इसमें प्लेट लगा हुआ है carbon plate ये जब आप carbon plate एक जेकली नहीं है ये plastic का plate है पर ये देखिए ऐसे करके जब हम लोग दोड़ते हैं तो ये देखिए spring के जैसे काम करता है तो जब आप दोड़ते हो तो ये आपको आगे हमेसा पुस करता है तो आपको बहुत ही अच्छा speed करता है इसलिए मैं इतना जल्दी इस जूते पर मैं अपना अच्छा time निकाल पाया आपको starting में क्या होता है कि जूता को समझने में समय लग जाता है पर ये जूता इतना जल्दी मेरे साथ friendly हो गया कि मैं अपना 10 km में अपना personal best निकाल लिया हूँ इससे पहले मैं अरे पास एडास का ये सूथा इसमें भी एक प्लास्टिक का प्लेट लगाओ था उसमें भी सेम इस तरह काम करता था और इसका भी जो रवर है ये continental रवर दिया पुरगंदा हो गया है इसको मैं भी दोड़ने में इस्त्वाल कर रहा हूँ तो इसी को देख जूटा अभी ग्राउında में दोड़ रा था तो ग्राउंड में दोड़ने कारन ये जुटा घन्दा हो जाता था तो मैं डैली आके धोता था और ये जूटा में पानी बिलकुल भी पकड़ता ही नहीं इसको सुखाना इतना असान ही क्या बोले मैं पानी पानी धोए ऐसे करके जाड़ दीए दो-चार बार सारा पानी खतम और एक से दो घंटा में फैन के नीचे ही सुख जाता है तो सुखाने में भी कोई दिकत नहीं एक अच्छा बात और मैं बताजेता हूँ ये चीज आपको दिखा पाऊँगा के नहीं अंदर में देखेखेए यहाँ पर पैडिंग है दोनो साइड में इधर में भी और और इधर में भी देखेए दोनो साइड में पैडिंग है आपको पीछे का पोज़िसेंगरिया य तर आपको बहुत ही बैल épo firmani रखता है इसलिए आप turn वगेरा में आप जल्दी slip नहीं करते हो तो ये अच्छा इसका point है एक चीज और है ये वाला ये बहुत सारे सू में आपने देखा होगा कि पीछे में पकड़ करके खिचने के लिए राता है पर इसको इस तरह से design किया गया है कि ये उसी के अंदर में set कर दिया है पर जब आप जूता पहनते हो ना तो ये जूता में पार डालने के लिए होता हो जाता है उसको सबसार बड़ा तो इसका tongue इसका tongue जो है ये इतना पतला है कि जब इसको पहनोगे तो आपको एक बार में आपका ये set नहीं होता है तो इसको आपको समय थोड़ा देना पड़ता है, अलग से, जैसे कि ये जूता है, ये जूता में आप पैर डाला, टंग को खीचा, सेट हो गया, इस जूते में भी आपने जूता पैना, टंग को खीचा, सेट हो गया, पर इसको सेट करने में थोड़ा समय लगता है, ये एक स जितने भी जूता आप देखो इसमें 6 आते हैं इसमें देखिए गया एक दो तीन चार पांच और एक रनर्स नॉट का जो 6 होता उसको मिला के 6 इसमें कुछ ज्यादा ही 6 डाल दिया गया है पर इसे कोई बड़ी बात ने पर उपर में देखने में में पूरा एदम लेसी लेस दिखता है बस यही इसका नेगेटीब पॉइंट मुझे लगा बात बाकी यह जूता अभी तक बेस्ट वेल्यू आफ मनी मुझे दिखा अगर आप बात करोगे कि इसका कंपीटिशन में तो नाइकी का स्ट्रिक फ्लाई आप खरी सकते हो मैं मैं स्ट्रिक फ्लाई नहीं ख अब सवाल आएगा क्या इसे मैं पहन करके हाफ मेर्थन दोड़ सकता हूं तो बिल्कुल दोड़ सकते हैं मैं खुद इस पर हाफ मेर्थन दोड़ा हूं अब मेरा अपना परसनल बेस्ट अभी तर निकाल लिया है पर अगर आप 10 किलोमेटर तक के लिए जूता अगर लेना अगर आपको इस तरह का और भी आने वाला समय में एकदम हर एक कोई भी टॉपिक हो मैं हर एक चीज पर इमंदारी से आप लोगों बताता हूं मैंने जो कुछ ट्रेनिंग जो कुछ प्रैक्टिस किया है जो कुछ भी मेरे पास रहता है उसी चीज को मैं बताता हूं और मैं मैं अपना स्ट्रावा का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा वहां से आप जाकर के मुझे फॉलो कर लेना आप वहां पर मुझे सब कुछ देख लोगे कि मैं किस तरह से डेरी बेसिस में रन करता हूं अगर यह वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजेगा शेयर कीजिएगा मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और घंटी को बजा लिएगा कि जैसे ही मैं वीडियो डालू आपको तुरंत मिल जा है वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद